Hello guys, welcome back to my channel. My name is Anushka and I hope आप सब अच्छे होंगे। सो इन टुडेज़ वीडियो मैं आपको ये बताने वाली हूँ कि आप लोगों को जो असाइनमेंट बनाने हैं दिसंबर 2023 के लिए, वो आप सही बनाओ, गलत ना करो, क्योंकि असाइनमेंट जो हैं, कुछ असाइनमेंट्स वैलिड रहते हैं एक साल तक, लेकिन कुछ असाइनमेंट्स जो हैं वो वैलिड नहीं रहते। तो आपको असाइनमेंट्स सही से बनाने हैं या आप कोई गलत असाइनमेंट तो नहीं बना रहे हो, इसका आपको ध्यान रखना है। तो इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाली हूँ कि आप कैसे उस चीज़ पे ध्यान दे सकते हो कि हम गलत असाइनमेंट ना बनाएं, ठीक है। तो देखो, मैं आपको दिखाती हूँ, ये मेरा है फर्स्ट ईयर का असाइनमेंट। जब आप इग्नू की वेबसाइट से अपने असाइनमेंट्स डाउनलोड करते हो तो आपका जो डाउनलोड आप करोगे वो आप ऑफकोर्स इग्नू की वेबसाइट से ही करते होगे सब, है ना। तो देखो, डाउनलोड जब आप करते हो ना, तो जो आपका क्वेश्चन पेपर होता है ना, क्वेश्चन पेपर का जो आपका फ्रंट पेज होता है, जो मैं आपको अभी दिखा रही हूँ, जो आपका क्वेश्चन पेपर का जो फ्रंट पेज होता है ना, वो ऐसा होता है। यहाँ पे आपका लिखा होता है आपका सब्जेक्ट जो भी है आपका, और यहाँ पे आप देख सकते हो ना, ये आपका फर्स्ट पेज है। तो यहाँ पे जो लाइन है ना, valid from first Jan two thousand twenty two to thirty first December two thousand twenty two, तो ये हमारा जो है एक साल तक वैलिड है। ये मेरा फर्स्ट ईयर का असाइनमेंट है। I am just giving you example, ठीक है। मैं सिर्फ आपको एग्जाम्पल के तौर पे समझा रही हूँ कि आप यहाँ पे अपनी क्वेश्चन पेपर की जब भी आप उसे डाउनलोड करते हो इग्नू की वेबसाइट से, यहाँ पे आप उसकी वैलिडिटी देखोगे कि वो वैलिड कब तक है, ठीक है। कहीं कहीं पे क्या होता है, फर्स्ट जैन से लेके सिर्फ जून तक वैलिड होता है, दिसंबर तक नहीं होता है। और इस समय बहुत सारे असाइनमेंट्स का यही सीन है। अगर आप अभी डाउनलोड करोगे तो आप देखोगे कि वो सिर्फ जून तक ही वैलिड हैं, ठीक है, वो एक्सपायर हो चुके हैं। तो इसलिए आप लोग अगर सोच रहे हो कि हम असाइनमेंट्स बनाना स्टार्ट कर देते हैं, और बहुत सारे बच्चों ने स्टार्ट कर भी दिया आई थिंक, एंड अगर आप गलती कर दोगे, जो असाइनमेंट आपका वैलिड ही नहीं है, अगर आप वो बना दोगे तो आपका वो असाइनमेंट एक तरह से फिर रिजेक्ट हो जाएगा, कोई फ़ायदा नहीं होगा, आपकी मेहनत भी बेकार हो जाएगी। इसलिए आप लोगों को बहुत ही ध्यान से असाइनमेंट बनाना है कि जो असाइनमेंट हम बना रहे हैं वो पूरा दिसंबर तक हमारा वो सब्जेक्ट वैलिड है या नहीं है, ठीक है। तो इस चीज़ का पूरा आपको ध्यान देना है। अब आगे सुनो मेरी पूरी बात। तो जब आप असाइनमेंट देख लोगे कि वो वैलिड है या नहीं है, अगर आपको ये चीज़ दिख रही है कि नहीं वो अभी वैलिड नहीं है, तो आप लोग रुक जाओगे, ऑफ कोर्स नहीं बनाओगे, क्योंकि इग्नू जो है वो अपडेट करेगा, आपको नया असाइनमेंट प्रोवाइड करेगा, ठीक है, कि आपको ये असाइनमेंट बनाना है जो आप लोगों के लिए वैलिड हो। तो आप लोगों को मैं ये सजेस्ट करूँगी कि अभी असाइनमेंट बनाना स्टार्ट मत कीजिए, आप जुलाई जुलाई रुक जाओ, आप अगस्त से बनाना स्टार्ट करो, क्योंकि जो आपकी सबमिशन की लास्ट डेट है अभी इग्नू वालों ने थर्टी सितंबर रख रखी है, लेकिन वो डेट आपको पता है कि बढ़ती भी है। थर्टी सितंबर अभी आपकी डेट है, अभी बहुत टाइम है, तो अभी आप जल्दीबाजी में असाइनमेंट्स गलत ना बना दो, या आप गलत किसी जो जो असाइनमेंट एक्सपायर हो चुका है अगर आप वही बना दोगे तो आपका बहुत ज़्यादा लॉस हो जाएगा, आपकी मेहनत बेकार हो जाएगी। इसलिए आप लोगों को इसका ध्यान देना है कि आप लोग एक्सपायर असाइनमेंट्स ना बनाओ। सबसे पहले क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करते ही आप लोगों को उसकी वैलिडिटी देखनी है कि उसकी वैलिडिटी कितनी है। अगर वो जून तक वैलिड है तो वो आपके लिए नहीं है, अगर वो पूरा दिसंबर तक वैलिड है तो वो आपके लिए है, ठीक है। तो इस चीज़ का पूरा ध्यान रखना, इसलिए गलत असाइनमेंट मत बनाना। मैं आप लोगों को एक तरह से आपकी भलाई चाहती हूँ, इसलिए आपको सही चीज़ समझा रही हूँ। तो इस चीज़ पे आपको पूरा ध्यान देना है। तो आप जो असाइनमेंट्स बनाना स्टार्ट करो वो आप एक अगस्त से कर दो, क्योंकि एक अगस्त तक सारे अपडेट्स हो जाएंगे असाइनमेंट्स मोस्टली। तो एक अगस्त से आप बनाना स्टार्ट कर दो, इससे आपके लिए अच्छा रहेगा कि एक तरह से आप कंफर्म हो जाएगा कि हाँ अब आपके असाइनमेंट्स जो हैं ये पूरी तरह से वैलिड है। एक अगस्त से बनाना स्टार्ट करो और एक अगस्त के बाद आपके पास एक महीना होगा असाइनमेंट। एक महीने में आप बहुत धीरे धीरे भी कछुए की तरह बनाओगे तो भी बन जाएंगे एक महीने में। और आपका जो सबमिशन स्टार्ट हो जाएगा वो एक सितंबर से आप अपने असाइनमेंट्स को बना के सबमिट कर सकते हो तीस सितंबर तक। ये अभी का क्राइटेरिया है, आगे चेंजेस होंगे तो मैं आपको बता दूंगी। इसलिए वीडियो को लाइक कर दिया करो और अगर न्यू हो तो सब्सक्राइब कर दिया करो। डाउट होते हैं तो कमेंट में बता ही देते हो, आप लोग इतने अच्छे हो, ठीक है। तो इसलिए अभी रुक जाओ, थोड़ा सब्र कर लो। और मैं आपको ये भी बताऊंगी कि आपको अपने असाइनमेंट में कौन सी गलतियां नहीं करनी है और किस तरीके से आपको अपना असाइनमेंट बनाना है। और कुछ लोग पूछते हैं क्या कि ज़रूरी है क्या कि ये हम एक फ़ाइल में लगा के ही दें। देखो ज़रूरी तो नहीं होता, थ्रेड होता है, थ्रेड से बांध के भी आप दे सकते हो। इट्स नॉट कंपलसरी कि आप फाइल में लगा के दो, ठीक है, कंपलसरी नहीं है, ऐसे भी दिया जा सकता है, लेकिन ये थ्रेड में टाई करना इनको बहुत ज़रूरी है, इसलिए ये थ्रेड तो होना ही चाहिए। ये थ्रेड आपको बहुत आराम से स्टेशनरी शॉप पे मिल जाएगा, आप जाके देख सकते हो। बहुत लोगों को डाउट होता है कि थ्रेड कहाँ से मिलेगा, इसलिए ये थ्रेड जो है आपको मिल जाएगा स्टेशनरी शॉप पे। और ये जो फर्स्ट पेज का प्रिंट आउट निकालना होता है ये आप गूगल पे डालोगे तो आ जाएगा, इग्नू का फ्रंट पेज डाउनलोड कर लोगे वहाँ से, उसके प्रिंट आउट निकलवा लोगे आठ नौ जितने भी आपके सब्जेक्ट के असाइनमेंट है, और फर्स्ट पेज इसको लगा दोगे। फर्स्ट पेज के बाद आपको सेकंड पेज अपना लगाना होता है आईडी कार्ड, और थर्ड पेज आपका होता है आपका क्वेश्चन पेपर। ये तीन चीज़ जो है वो आपकी होनी ही चाहिए, वरना असाइनमेंट रिजेक्ट होने का डर होता है अगर आप नहीं लगाओगे तो। और हर पेज पे बोलते हैं इनरोलमेंट नंबर लिखना होता है अपनी हेडिंग, लेकिन देखो हर पेज पे इंसान यहाँ लिखते लिखते थक जाएगा। मैंने तो हर पेज पे नहीं लिखे थे, बीच बीच में लिख दिया करो, लाइक पाँच पाँच का गैप करके, तीन चार का गैप करके, तो सही रहेगा एक तरह से, क्योंकि जो इग्नू वाले आपको बोल रहे हैं अगर आप वो करोगे तो फिर अच्छे नंबर भी आपको एक तरह से वो दे देंगे। तो ये गलती आप मत करना, वैलिडिटी देख के क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करना और थोड़ा सब्र कर लो, क्योंकि अपडेट होते रहते हैं इग्नू के, आए दिन दो दो दिन में अपडेट आते रहते हैं, कभी कुछ कभी कुछ कभी कुछ, इसलिए बी केयरफुल, ठीक है। और अगर आप लोगों ने मेरी प्रीवियस वीडियो नहीं देखी है तो जाके देख लो, आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहने वाली है वो वीडियो। और मैंने ये भी बताया आपको अपनी प्रीवियस वीडियो में कि आप असाइनमेंट कर कहाँ से सकते हो, उसके सॉल्यूशन कहाँ से कर सकते हो। तो उसके सॉल्यूशन आप कहाँ से कर सकते हो ये भी मैं आपको बता चुकी हूँ, मैं आपको ऑलरेडी सब कुछ बता चुकी हूँ, आप जाके वीडियोस देखो। और अगर कोई और डाउट है तो आप लोग मुझे बता सकते हो। मैं डिटेल वीडियो लाऊंगी कि असाइनमेंट कैसे बनाएं और क्या गलती ना करें, ठीक है। मैं इसी का अच्छे से आपको अपने असाइनमेंट्स दिखा के एग्जाम्पल दूंगी कि आप कैसे बना सकते हो। सो आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई हो, अगर पसंद आई हो तो लाइक कर देना एंड हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.